वेल बच्चों, अगर आप NEET 25 की तैयारी करें तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। NEET 24 में कुछ ऐसे क्वेश्चन थे जो कि आउट ऑफ आपके एनसीईआरटी आए हुए थे, जिसके लिए एनटीए ने बहुत पहले ही बता दिया था, बट बहुत सारे बच्चों ने उनके बात पर विश्वास नहीं किया था। उसके लिए ये वीडियो मुझे आज आपके लिए बनाना पड़ रहा है, जो भी NEET 25 वाले तैयारी कर रहे हैं। एक क्वेश्चन आया था NEET 24 के अंदर आपके पास कि which of the following are auto immune disorders, ठीक है। और यहाँ पे आपका एसएलई के बारे में बात किया गया था, और एसएलई भी आपका एक प्रकार का ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है। अब एनसीईआरटी में कहीं पर भी एसएलई के बारे में जिक्र नहीं है, इसके बारे में जिक्र की गई है दूसरा टेक्स्ट बुक के अंदर एनआईओएच की, जो कि ओपन स्कूलिंग की टेक्स्ट बुक है जी। ऐसे ऐसे क्वेश्चन हमको एक मेटफॉर्मिन के ऊपर क्वेश्चन आया था, शायद हरियाणा वाले सेंटर के ऊपर जी। तो ये सारे क्वेश्चन आए तो आए कैसे, ऐसे NEET 25 में भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है जी। तो एनटीए ने पहले ही दिसंबर में, ये ना दिसंबर 2023 में उन्होंने एक सर्कुलर रिलीज करके उन्होंने बताया था क्या क्या चीज जो कि NEET 25 वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट है। उससे हमें समझ में आएगा कि कौन कौन से चैप्टर को हमको पहले कवर करना है और कहाँ से कवर करना है, उनके बारे में भी हम बात करने वाले हैं जी। <clears throat> जब उनसे पूछा गया क्या क्या कोई सिलेबस में बदलाव है आपका, तो उन्होंने बोला कि yes sir, there is some changes in the syllabus NEET 24 के लिए जी, ठीक है। अब सिलेबस के बदलाव जब की गई तो उसमें क्या क्या बातों पर ज्यादा फोकस किया गया। ये बोला गया कि the syllabus has been revise and reduced to focus more on the core concept. इसका मतलब क्या, और NEET 24 में देखने को मिला कि जो मैक्सिमम क्वेश्चन आए थे आपके कोर कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आए थे। मतलब अगर आप लोग रटने वाला चैप्टर अगर पढ़ के जा रहे हो, सोच रहे हो कि मेरा सिलेक्शन होगा, बिल्कुल भी नहीं। आपको कोर कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए। ईटीएस कैसे काम करता है, पीसीआर कैसे काम कर सकता है करता है। अच्छा, अब देखो जी, why the syllabus has been revise. जब उनसे सवाल पूछा गया था कि सिलेबस को रिड्यूस क्यों किया गया या बदला क्यों गया, तब उनका जवाब ये था कि due to the COVID-19 scenario, various school board deleted a portion of each subject syllabus. The deleted portion is still not being taken back by this board. Okay, जो भी आपके टॉपिक डिलीट कर दिए गए थे कोविड की वजह से, और जो अभी बैच पढ़ रही है वो सारे टॉपिक्स अभी वो बोर्ड्स में नहीं कवर करवाए जा रहे, उसके लिए उन्होंने रिवाइज किया था सिलेबस जी। अच्छा, अब यहाँ पे इंसेक्ट और फ्रॉग को लेकर बहुत लफड़ा हो गया था। आर्थ्रोपोडा हमारे पास इंसेक्ट में आता है, मतलब कॉकरोच और फ्रॉग। तो उन्होंने क्या बोला कि आपको यहाँ पे इंसेक्ट और फ्रॉग दोनों पढ़ना है जी। इंसेक्ट के नाम पे आपको क्या पढ़ना है, यहाँ पे आपको इंसेक्ट के नाम पे यहाँ पे पढ़ना है कॉकरोच, ठीक है, और फ्रॉग भी आपको पढ़ना है जी। फ्रॉग आपका इंसेक्ट नहीं होता है, फ्रॉग का क्लास क्या है, एम्फीबियंस क्लास होती है जी। अब जब ये बोला गया कि कुछ बहुत सारे टॉपिक्स आपके ऐड किए गए, वो कहाँ से आए भाई, तो उनका जवाब क्या है, बड़े गौर से सुनिएगा जी। There are few topics included in the updated syllabus, but those are not given in the new NCERT books. उसके लिए क्या करें, अब उसी के ऊपर ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला गया। देखिए यहाँ पे क्या क्या बात बोला गया, मैं थोड़ा सा साइड में हट जाता हूँ जिससे कि आपको चीजों को बहुत अच्छे समझ में आएगा। देखो क्या कि this topics have been added as this are being taught in the various school board. अब वो कौन कौन सा स्कूल बोर्ड है, देखो Maharashtra state board of secondary and higher education, Maharashtra state text book के अंदर जिक्र किया गया है।
Bihar school education board, okay, national institute of open schooling. देखो एनआईओएस की जो टेक्स्ट बुक है ना, उनसे आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, दो तीन क्वेश्चन आपके आए थे जी। फिर आपके पास Jammu and Kashmir board of school education, Nagaland board and board of secondary education Manipur ji. तो ये सारे स्टेट में कुछ आपको एडिशनल टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं जो कि एनसीईआरटी में नहीं था। तो क्या सर हमको ये भी पढ़ना है क्या? आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, आपको सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ना है और कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट जो आपके एनआईओएस में, जो कि मैं यहाँ पे कवर करवा दूंगा, बिल्कुल भी उसका टेंशन मत लेना। जब ठीक समय आएगा, जब न्यू सिलेबस आपका आएगा 25 के लिए, तब मैं आपको अपडेट करवा दूंगा जी, ठीक है। तो उसी की वजह से आपके पास ये एसएलई का क्वेश्चन आपको देखने को मिला था। अब हम बात करेंगे कि सर कौन कौन सा चैप्टर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और किसको पहले कवर करना है। अगर आप 25 का प्रिपरेशन अगर बिगिन कर रहे हो ना, पहले सबसे पहला प्रायोरिटी आपको जो रखना है इन दो चैप्टर्स का रखना है जी। पहले का नाम है आपके पास cell the unit of life, okay. जब आप लोग एमबीबीएस में भी आओगे ना, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में, फर्स्ट ईयर में जब आप लोग फिजियोलॉजी पढ़ोगे या सेकेंड ईयर में जब आप लोग पैथोलॉजी पढ़ोगे, वहां पर सबसे पहला चैप्टर जो है वो cell the unit of life आपको हर जगह पर मिलने वाला है। तो आपको भी यहाँ पर पढ़ना, because बेसिक कंसेप्ट है, इनसे तुम्हारे सारे चैप्टर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली लिंक हो जाते हैं। पहला ये हो गया, और फिर बाद में cell cycle and cell division. अब ये चैप्टर क्यों इतना इंपॉर्टेंट है बेटा जी? क्योंकि इस चैप्टर में प्लॉइडी वाला कॉन्सेप्ट हो गया, डॉटर क्रोमोसोम, डॉटर सेल्स, ये सारा जो कंसेप्ट है ये दो आपको पहले प्रायोरिटी पे करना है जी। अब कौन कौन से कॉन्सेप्चुअल चैप्टर जिसको हम लोग को करना है सबसे पहले दिसंबर के पहले पहले सब खत्म हो जाना चाहिए। कौन कौन सा जी? Photosynthesis, आपका respiration in plant, human physiology के छह के छह चैप्टर्स, डाइजेशन को डिलीट कर दिया गया, ब्रीदिंग से लेके आपके पास लास्ट केमिकल कोऑर्डिनेशन तक आपको छह के छह पूरा करना है, बिकॉज हर एक चैप्टर में वहां पे कंसेप्ट है आपका। फिर जेनेटिक्स के ये दो चैप्टर्स आपके principle of inheritance and molecular base of inheritance. Biotech का आपका दोनों चैप्टर, ओके, बायोटेक यूनिट के दोनों चैप्टर्स, प्रिंसिपल और आपका एप्लीकेशन, ये आपको दोनों अच्छे से कर लेना है जी। फिर बाद में ह्यूमन रिप्रोडक्शन आपको करना है और sexual reproduction in flowering plant, out breeding devices, apomixis, parthenogenesis, जहां पे कंसेप्ट डबल फर्टिलाइजेशन, जहां पे कंसेप्ट है, इसके लिए आपको अच्छे से करना पड़ेगा। और लास्ट में बायोमोलिक्यूल्स का एंजाइम वाला पोर्शन, ये आपके कॉन्सेप्चुअल टॉपिक्स है, चैप्टर्स हैं जो कि आपको पहले प्रायोरिटी पे खत्म करना है। अच्छा, रट्टाफिकेशन वाला सा चैप्टर कौन कौन सा है? अगर आप देखेंगे तो यूनिट वन का पूरा का पूरा चारों chapter, living world, biological, plant और एनिमल, रटना है पूरा, एग्जांपल्स भर भर के। यूनिट टू के आपके पास जितने भी, जिसमें मॉर्फोलॉजी हो गया, एनाटॉमी हो गया और स्ट्रक्चरल हो गया, फ्रॉग और कॉकरोच, रटना है। फिर बायोमोलिक्यूल्स का जो एंजाइम वाला पार्ट है वो कॉन्सेप्चुअल है जिसको आपको पढ़ना पड़ेगा, लेकिन स्टार्टिंग में जो आपका अमीनो एसिड दिया हुआ है वो सिर्फ आपको रटना है as it is. Okay, plant growth and development में अगर तुम देखोगे रटना वाला है, डी डिफ्रेंशिएशन, डी डिफ्रेंशिएशन और बाद में आपका ऑक्सिन, साइटोकाइनिन, हार्मोन्स रटना है जी। रिप्रोडक्टिव हेल्थ पूरा रटने वाला टॉपिक है, ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज रटना है, सिर्फ इसमें इम्यूनिटी वाला जो टॉपिक है ना वो कंसेप्चुअल है जिसको आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। फिर माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर अच्छे से रटना है, इवोल्यूशन भी आपको पूरा रटना ही है। यहाँ पे हार्डी विंगबर्ग का थोड़ा सा कंसेप्चुअल पार्ट है जो कि मतलब रटने वाले सेक्शन में आपका आएगा। और आपका इकोलॉजी के पूरे के पूरे तीनों चैप्टर्स अभी एनवायरमेंटल इश्यूज डिलीट कर दिए गए, लेकिन पूरे के पूरे चैप्टर्स आपको एज इट इज रटने पड़ेंगे, ठीक है। तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो और तुम इसका प्रिंट निकाल के रखो। आपको इसी प्रायोरिटी में बेटा जी पढ़ाई करना है फॉर NEET 25 जी। NEET 25 वालों के लिए आज से हम लोग एक नया, जैसे कि हमारी ऑलरेडी अनअकैडमी की फ्री स्पेशल क्लास पे ना प्रैक्टिस सेशन चल रही है, फ्री पोल बेस्ड चल रही है जी। हमने यहाँ तक हमने पूरा यूनिट थ्री तक पूरा कवर कर लिया है। यूनिट फोर की शुरुआत हम लोग आज से कर रहे हैं जी, मतलब 19 अगस्त से लेकर 21 अगस्त तक तीन चैप्टर है, तीनों को हम लोग कवर करने वाले हैं। कब? शाम को छह बजे रोज होगा, 19, 20 और 21 को। और ये तुम्हारा फ्री पोल बेस्ड है, एक रुपया भी आपको नहीं देना। ये क्लासेस कंप्लीटली फ्री होती है अनअकैडमी की। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे क्लास का लिंक दिया रहेगा, आप लोग अभी से जल्दी से एनरोल कर लेना। 19 तारीख को हम लोग आज क्या करेंगे, Photosynthesis के हम लोग 100 क्वेश्चंस कर लेंगे, 20 कल हम लोग रेस्पिरेशन खत्म कर लेंगे और 21 को हम लोग plant growth and development chapter खत्म करने वाले हैं जी। ओके, फायदा क्या है कि आपको NCERT line by line question मिलता है जो भी एनसीईआरटी बेस्ड है, और दूसरी बात है ना कि फ्री पोल बेस्ड है आपको, यहाँ पे लीडर बोर्ड आपका जनरेट होता है जी। तो उसके लिए सेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। मिलते हैं हम लोग सीधा शाम को छह वाली क्लास में, तो ये आपका इंपॉर्टेंट है, एनरोल कर लीजिएगा। एक और एक बहुत बड़ी बात क्या है, राखी है शुभ अवसर पे, आज राखी आप लोग सभी लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। आपके लिए जो प्लस Subscription है वो फोर फोर डबल नाइन कर दी गई है। पहले फोर ट्रिपल नाइन थी, अब आपके कहने पर आपका फोर कितना कर दिया, फोर फोर डबल नाइन जी, ठीक है। अगर आप आइकॉनिक लेंगे तो आपको चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे का पड़ेगा। अगर आप दो साल का लेते हैं तो आपको नौ हजार का पड़ेगा प्लस, और आपको पच्चीस हजार का यहाँ पे पड़ेगा बेटा जी क्या, आइकॉनिक Subscription जी, अगर आप दो साल का लेते हैं तो, ठीक है। अगर कोई भी आपका भाई बहन अभी टेंथ से इलेवेंथ में या जिसको पढ़ना है अच्छे तरीके से, तो वो दो साल में या एक साल में आपका एनरोल कर सकता है by using code biology life, ठीक है। ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ आपका आज और कल तक के लिए ही वैलिड है, और ये ऑफर उन्हीं पर वैलिड होगा जो बच्चे बायोलॉजी लाइफ कोड लगा रहे हैं, ठीक है। और हमारी ऑलरेडी जो अनअकैडमी प्लस पर बैचेस चल रही हैं और अभी भी आप लोग आ सकते हैं, ज़्यादा बैकलॉग आपका नहीं होगा। यहाँ पर मैं कंप्लीट आपका अनअकैडमी प्लस पर बायोलॉजी ले रहा हूँ और हमारी पूरी टीम आपकी complete PCB physics chemistry biology cover करवा रही है जी। अब अनअकैडमी प्रो सर अलग क्या है, आप पढ़िए ऑनलाइन, लेकिन अनअकैडमी के सेंटर्स पे जाके आप लोग टेस्ट दीजिए, अपने डाउट पूछिए और अपना रिवीजन आप कर सकते हैं। ये सब आपको अनअकैडमी प्रो में देखने को मिलेगा। ऑल ओवर इंडिया में अनअकैडमी के सेंटर्स हैं, ठीक है। तो ऐसे बच्चे जिनको पढ़ना ऑनलाइन है लेकिन टेस्ट ऑफलाइन देना है तो लोग अनअकैडमी प्रो में एनरोल कर सकते हैं। I hope कि वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। कुछ भी डाउट रहेगा do let us in the comment section. मिलते हैं अगले Videos में, अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।